Hello friends, welcome to Educere Centre. Today we are going to learn about the teacher role for CWSN. CWSN means children with the special needs. तो एक टीचर का क्या रोल होना चाहिए CWSN children को स्कूल में पढ़ाने के लिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं, हम एग्जाम्पल के साथ चलेंगे। तो ये पिक्चर आप दे, देख सकते हो, ये तारे ज़मीं पर मूवी का पिक्चर है। यहाँ पे जो बच्चा है, बच्चा का नाम है ईशान। ये बच्चा डिसलेक्सिया डिसेबिलिटी फेस करता है। मूवी में क्या दिखाता है, जो इसका टीचर होता है वो टीचर इसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाता है कि बच्चे में डिसलेक्सिया है। तो इसलिए ये जो ईशान है ये हमेशा एग्ज़ाम में फ़ेल हो जाता है, ये इस क्लास में अटेंटिव नहीं होता है और टीचर लोग हमेशा इसको डांटता है, पनिशमेंट करता है। फिर वो आमिर खान आता है, आमिर खान आके ये ईशान को अच्छे से समझता है, ईशान का जो डिसलेक्सिया डिसेबिलिटी है उसको अंडरस्टैंड करता है और इसको कैसे वो पढ़ना चाहिए उसके हिसाब से इसको पढ़ाई करता है। फिर मूवी का लास्ट में देख जाके देखना जो ईशान है वो कितना अच्छा परफॉर्मेंस करता है, कितना अच्छा ड्राइंग बनाता है वो। तो ये जो मूवी का एग्जाम्पल है यही आपका वो टीचर का रोल है। जो टीचर है वो जो डिसेबल चिल्ड्रन है उसको आइडेंटिफाई करना चाहिए और उसको जैसे वो बच्चा सीखना चाहता है उसके हिसाब से उसको टीच करना चाहिए। तो अभी उसको देखेंगे। पहले तो ये डेवलपिंग पॉजिटिव एटीट्यूड होना चाहिए। हर बच्चा में, हर टीचर में, हर जो स्टाफ मेंबर है सब में पॉजिटिव एटीट्यूड होना चाहिए। हमेशा स्कूल में वो नेगेटिव एटीट्यूड होता है आदमी में, इन द जो डिसेबल चिल्ड्रन है उसके ऊपर में हमेशा नेगेटिव एटीट्यूड करता है, उसमें बॉलिंग करता है कभी कभी। तो ये हम टीचर का फर्स्ट रोल है, वो पॉजिटिव एटीट्यूड डेवलप करना चाहिए। फिर identification of the children with special needs, जो बच्चा चिल्ड्रन डिसेबल है उसको अर्ली डिटेक्शन करना चाहिए, तभी जाके उसके हिसाब से उसको पढ़ा सकता है और टीचिंग डिज़ाइन कर सकता है। Involving all student in every activities, जो एक्टिविटीज़ होगा उसमें सब बच्चा को इन्वॉल्व करना चाहिए। पार्टिसिपेशन जो होगा, जो डिसेबल चिल्ड्रन होगा वो भी इक्वल पार्टिसिपेंट का अपॉर्चुनिटी मिलना चाहिए। Collaboration with the stake holder, जो स्टेक होल्डर है ये मान के चलो आपका स्कूल का जो कम्युनिटी मेंबर हो गया, प्रेसिडेंट सेक्रेटरी हो गया, या तो पेरेंट्स हो गया, तो ये हो गया स्टेक होल्डर। जो स्टेक होल्डर होता है उन लोगों से साथ हमेशा टीचर को डिस्कशन करना चाहिए। अगर कोई लेक हो रहा है स्कूल में, कोई फैसिलिटीज़ नहीं है, तो हमेशा उसको इम्प्रूवमेंट करने के लिए उन लोगों से डिस्कस करना चाहिए। अगर बच्चा कोई डिसेबल है, उसको कोई बुलिंग कर रहा है, तो ये सब चीज़ें वो डिस्कस करना चाहिए उसका पेरेंट्स के साथ और अदर स्टेक होल्डर के साथ। फिर ये suitable adaptation in the curriculum, ये जो करिकुलम होगा, करिकुलम एकदम सूटेबल एडप्टेशन होना चाहिए। जो बच्चा है बच्चे के हिसाब से करिकुलम को डिज़ाइन डिज़ाइन करना चाहिए।
क्योंकि जो नॉर्मल करिकुलम होता है कोई कोई बच्चा उसमें कॉप अप नहीं कर पाता है, जो डिसेबल चिल्ड्रन है और CWSN भी बोल सकते हो। और फिर देखिए preparing teaching aids, teaching aids मतलब मॉडल, चार्ट, ये सब यूज़ करके जो टीचिंग देता है। तो ये जो टीचिंग एड्स है ये बच्चे के हिसाब से अच्छा टीचिंग एड्स प्रिपेयर करना चाहिए, तभी जाके बच्चे को अच्छे से समझ में आएंगे। Adaptation in the evaluation, evaluation जो बच्चे का इवेलुएट करेंगे तो उसमें हमेशा सब चीज़ एडॉप्ट करना चाहिए। जैसे कोई बच्चा अगर स्लो लर्नर है या तो कोई बच्चा अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे रहा है तो उसको अच्छे से इवेलुएट करना चाहिए। और जैसे अगर एग्ज़ाम होगा तो डिसेबल चिल्ड्रन को एक्स्ट्रा चांस देना चाहिए, एक्स्ट्रा टाइम देना चाहिए। A child with any form of disability face two problem. जो बच्चा डिसेबिलिटी है वो हमेशा दो प्रॉब्लम फेस करता है। एक तो he or she is not able to carry his her daily activities like other children. एक तो वो बच्चा जो नॉर्मल चिल्ड्रन के हिसाब से वो डेली एक्टिविटीज़ नहीं कर पाता है, कभी कभी वो इंफीरियर फील करता है उसमें। Faces challenges in pursuing education due to disability. कोई कोई बच्चा का ऐसा डिसेबिलिटी है वो पढ़ने में दिक्कत होता है, कोई कोई बच्चा जैसे व्हील चेयर में आता है तो उसको स्कूल आने जाने में भी दिक्कत होता है। तो ये सारा चीज़ प्रॉब्लम फेस करता है disable children. The school authority should be able to understand the child problem and help the child. जो स्कूल अथॉरिटी है वो हमेशा चिल्ड्रन को अंडरस्टैंड करना चाहिए और उसको हेल्प करना चाहिए। Teacher is the mediator between the child and the knowledge given in the books and hence should be well trained in recognize the disable face by the child. जो टीचर है वो हमेशा एक मीडिएटर होता है, वो हमेशा जो बुक का नॉलेज है वो वहाँ से लेके वो बच्चे को पढ़ाता है। बच्चा डायरेक्ट बुक का नॉलेज नहीं पढ़ पाता है तो जो टीचर है वो मिडिल मैन है, वो बच्चे को पढ़ाता है। तो ये जो टीचर है ये हमेशा वेल ट्रेंड टीचर होना चाहिए, तभी जाके जो डिसेबल बच्चा जो प्रॉब्लम फेस कर रहा है उसको टैकल कर सकता है। नेक्स्ट देखेंगे ये एग्जाम्पल जो तारे ज़मीं पर का एग्जाम्पल दिया था मूवी का, वही वाला लिखा है, आप पढ़ लेना यहाँ से। तो नेक्स्ट देखिए, ये teacher must be educated in recognise this ability and should be in position to adopt new method to encourage and help the child to shed in his her inhibition. जो टीचर है वो हमेशा न्यू न्यू मेथड यूज़ करना चाहिए। बच्चे जैसे सीखता है उसके हिसाब से वो हमेशा टीचिंग मेथड में या कोई मेथड है वो हमेशा न्यू न्यू ट्राई करना चाहिए, क्योंकि जो ट्रेडिशनल मेथड है उसके साथ पढ़ाएंगे तो जो डिसेबल चिल्ड्रन है उसमें बहुत दिक्कत होगा उसको। The teacher must help the children in attaining the education in spite of his her disabilities. जो टीचर है वो हमेशा बच्चे को हेल्प करना चाहिए, जिस हालत में बच्चे हैं उस हालत में बच्चे को हेल्प करना चाहिए, जितना हो सके वो उतना हेल्प कर सक करना चाहिए टीचर को उस बच्चे को।
नेक्स्ट देखिए, a teacher can help the children in many ways. First it is understand and learn about the disability. जो बच्चे में डिसेबिलिटी है वो पहले आइडेंटिफाई करना चाहिए और उसको लर्न करना चाहिए। इनकरेज द चाइल्ड, चाइल्ड को हमेशा इनकरेज करना चाहिए, हर एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करने के लिए चाइल्ड को इनकरेज करना चाहिए और उसको मोटिवेट करना चाहिए, कोई भी वो इन्फीरियर फील ना करे। Help the child in a studies by devoting extra time in teaching. जो बच्चा डिसेबल होता है उसके लिए कभी-कभी ज़रूरत पड़े तो एक्स्ट्रा टाइम भी वो देना चाहिए। Making adequate sitting arrangement in case of locomotor disability और सेरिब्रल पल्सी। जो लोकोमोटर डिसेबिलिटी और सेरिब्रल पल्सी स्टूडेंट है उसके लिए प्रॉपर सीटिंग अरेंजमेंट होना चाहिए, उसको हमेशा फास्ट बेंच में बिठाना चाहिए। Adopting new method of teaching, वो जो टीचिंग मेथड है वो हमेशा न्यू मेथड यूज़ करना चाहिए, बच्चा जैसे सीखता है उसके हिसाब से उसको पढ़ाना चाहिए। चलिए अब ये क्वेश्चन देखेंगे। How should you deal with a child who is in the habit of coming late to school. ये आपका MTET का क्वेश्चन है। एक अगर आप एक टीचर हो और एक बच्चा वो हमेशा स्कूल में लेट आता है तो उसके साथ कैसे डील करोगे? शैल गिव पनिशमेंट, बिल्कुल ना, पनिशमेंट नहीं दे सकते हो बच्चे को। Complain to the head of the school, head of the school को कंप्लेन नहीं करोगे आप, क्योंकि आपको बच्चे को अंडरस्टैंडिंग करना चाहिए कि क्यों बच्चा लेट करके आ रहा है, कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम होगा बच्चे में। Shall invite the child guardian for discussion, बिल्कुल पेरेंट्स को बुला के उसके साथ डिस्कशन करना चाहिए कि आपका चाइल्ड क्यों लेट करके आ रहा है, घर में कुछ प्रॉब्लम है या तो बच्चे खुद लेट करके आ रहा है। नेक्स्ट देखिए, shall give strong warning, strong warning भी नहीं देना चाहिए, तो आपका आंसर होगा ये वाला। हमेशा कोई भी प्रॉब्लम होगा बच्चे का तो उसकी पेरेंट्स के साथ डिस्कशन करना चाहिए। इसलिए देखना प्राइवेट स्कूल में पेरेंट्स टीचर एसोसिएशन होता है, वीकली या मंथली पेरेंट टीचर का मीटिंग होता है, उसमें हर चीज़ डिस्कस करने के लिए बच्चा कितना सीखा है, क्या प्रॉब्लम फेस कर रहा है, ये सब के लिए। तो आज का वीडियो इतना ही था। Thank you for watching this video. See you in the next class.